आज मैं ग्रीवी भाग के कटवती परस्ताओ कि पक्स में बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ मैं धन्यवाद देता हूँ निता परतिपक्स को मुझे अफसर दिया लगातार मैं बजट देख रहा हूँ 143 अरब रुपया और लगातार परते एक वर्स देखा जाए तो इतना बड़ा बजट गरीवी भाग में दिया जा रहा है इसका परिनाम क्या बिहार में हो रहा है इस पर हमको एक शेर याद आता है जो नेता परतिपक्स जी ने पिछली वार कहा था कि जुर्म करने वाले जेल में रहते कहां है जुर्म करने वाले जेल में रहता कहां है गड़ीबों का नितीस राज में नयाय मिलता कहां है तो यहीं से हम शुरुआत करते हैं कि आखिर ये गौतम बुद की धरती है ये मासीता की धरती है ये दिशी मिनियों की और यहां जिस तरह से लगातार परतेक वर्च अपड़ात की घटनाएं बर रही है, यह काफी चिंता की बात है, यह केवल पुलीस की असफलता नहीं है, बलके सरकार की जो सोच होती है, जो सामाजिक न्याय क्या जो एक विचार होता है, जो तमाम तरह की कल्यानकारी योजना की घटनाएं बरती है, जैसे आप अच्छी शिक्षा की व्यवस्ता नहीं कर रहे हैं, आप गुनवत्ता पुन शिक्षा की व्यवस्ता नहीं कर रहे हैं, आप तकनिकी शिक्षा की व्यवस्ता नहीं कर रहे हैं, आप रोजगार लोगों को नहीं दे पा रहे हैं, जीवन य तक सरकार लगातार बात करती है किम्म ठीपास गृतार काम कर रहे हैं खासतौर से गरीव इवाराग के मामने में सुसास्न की बात करते हैं तो हम आई कुछ voor point पर चर्चा करना चाहते हैं कि आखिर यह गिरफ़तारी गिरफ़तारी कितनी कर पा हैं अगर हम चाहेंगे कि सरकार जवाब दे मेरे पास जो आकड़ा है परतेक वर्स 5000 से अधिक ऐसे मामले करने के लिए इस अपरादी आखिर गिरफतार नहीं होगे कुर्की जपती नहीं होगा ताकि सेलेंडर कैसे होंगे वह अपरादी लगातार अपरात करते चला जाएगा उसी तरह आज आप पकर कियो नहीं पाते हैं जबकि अब मेकनिजम डेवलप हो चुका है अब के जड़ी आप डिटेक्ट कर सकते हैं अब मोबाइल के जड़ी आप सिर्ट कर सकते हैं आप सीटी टीवी के जड़ी तमाम तरह का सैंटिफिक मेकनिजम डेवलप हो चुका है अब किसी अपरादी को चंद घंटे में गिरफतार किया जा सकता है और यहां लाखों के सैसे है जो लंबित हैं जिनकी गिरफ्तारी नहीं हो पा रही है